विंटर सीजन चल रहा है और ऐसे में सर्दी, जुकाम, खांसी होना तो बहुत ही आम बात है। जिन लोगों को अस्थमा है, ये विंटर्स का सीजन उनके लिए और भी ज्यादा प्रॉब्लम लेके आता है, क्योंकि सर्दी, जुकाम, खांसी के साथ साथ उन लोगों को सांस लेने में भी प्रॉब्लम आती है और ऐसे में डॉक्टर्स रिकमेंड करते हैं एक nebulizer के लिए। और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए एक nebulizer लेके आया हूं जो कि medtech का हैंडी नेब सुपर nebulizer है और एक काफी ज्यादा शानदार nebulizer है और काफी अच्छे फीचर्स हैं इसके अंदर। तो बताऊंगा इस वीडियो में इसके बारे में, करूंगा इसकी अनबॉक्सिंग। तो चलिए करते हैं कुछ Tech की बात Glitters Infotech के साथ। तो ये है डिटेल पैकिंग इस medtech के हैंडी नेब सुपर nebulizer की और एक काफी सुंदर ग्लॉस फिनिश के अंदर पैकिंग है। इसके फ्रंट में medtech की ब्रांडिंग है और प्रोडक्ट की फोटोग्राफ बनी हुई है। ये medtech 20 साल पुरानी कंपनी है, तो इस nebulizer के साथ हमें 20 साल पुराना भरोसा मिलता है। और ये पैकिंग हमें बताती है कि ये जो nebulizer है ये हैंडल के साथ आता है, लाइट वेट है। इसके अंदर BPA free two part medical bottle मिलती है। इसकी एक्सटेंसिव वेंटिलेशन है और एक कॉम्पैक्ट है। ये nebulizer प्री सेफ सर्टिफाइड है, आईएसओ सर्टिफाइड है और सीई सर्टिफाइड है। और इसका एमआरपी 1387 रुपीस है, मगर ऑनलाइन एक काफी सस्ते प्राइस पे मिल जाएगा। और अगर आप इसको परचेज करने की सोच रही हैं तो इसका जो बेस्ट Buy Link है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जहां पे क्लिक करके आप इसको बहुत ही सस्ते प्राइस पे परचेज कर सकते हैं। इस बॉक्स के अंदर एक इंस्ट्रक्शन मैनुअल कम वारंटी कार्ड मिलता है, एक एक कार्ड मिलता है जिसके अंदर कंपनी की बाकी सभी प्रोडक्ट्स की डिटेल दी हुई है। ये दो डिफरेंट साइजेस के मास्क मिलते हैं, एक एडल्ट्स के लिए और एक चाइल्ड के लिए। ये दो एक्स्ट्रा एयर फिल्टर्स मिलते हैं, एक ये एयर ट्यूब मिलती है, एक ये एडल्ट माउथ पीस मिलता है, एक ये मेडिकल बॉटल कैप मिलती है जिसके अंदर baffle integrated है, और एक मिलता है इसका मेन यूनिट जो कि है medtech का हैंडी नेब सुपर nebulizer. तो सबसे पहले इसकी बिल्ड क्वालिटी की बात करी जाए तो काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग इसका बिल्ड है और काफी ज्यादा हैंडी है और काफी कॉम्पैक्ट इसका डिजाइन है और एक कंप्लीटली व्हाइट कलर के अंदर है और ग्लॉस फिनिश में है। इसके ऊपर हैंडी नेब सुपर की ब्रांडिंग है और साथ साथ एक ये हैंडल दिया हुआ है जिसका यूज करके इसको इजीली कैरी किया जा सकता है और एक काफी ज्यादा लाइट वेट है। इसकी दोनों तरफ एक विंडो दी हुई है, जब भी ये चलता है तो इसके अंदर एयर सर्कुलेट होती है और इसके अंदर की मोटर को ठंडा रखती है। इसकी इस साइड में एक एक कैप दी हुई है जिसको हटा के इसका फिल्टर लगता है और इसकी दूसरी साइड में इसकी एयर पाइप लगती है। इसकी बैक साइड में इसकी स्पेसिफिकेशन वाला एक स्टिकर लगा हुआ है और साथ साथ एक चार रबर की नॉब्स दी हुई हैं जो कि इसको स्टेबल रखती हैं और हिलने नहीं देती जब इसका यूज हो रहा होता है। और ये नॉब्स वाइब्रेशन को भी काफी ज्यादा एब्जॉर्ब करती हैं, सरफेस तक ट्रांसफर नहीं होने देती। इसकी बैक साइड में एक ऑन ऑफ का बटन है और उसके साथ एक वायर निकल रही है जिसके आगे ये टू पिन पॉइंट लगा हुआ है तो ये किसी भी रेगुलर सॉकेट में लग जाएगा और इसको इजीली यूज किया जा सकता है। तो अब एक बार इसको असेंबल करके इसकी वर्किंग चेक करते हैं। इस nebulizer को यूज करने के लिए सबसे पहले इसको असेंबल करना है और असेंबल करने के लिए जो एयर ट्यूब इसके साथ आई थी वो इसके एयर आउटलेट वाले पॉइंट में लगानी है। तो इस तरीके से बस इसको इंसर्ट करनी है और इसके अंदर लग जाएगी। इसके बाद इसका जो दूसरा पॉइंट है ये इस मेडिकल कप में लगानी है और इस बॉटम में इस तरीके से इंसर्ट करना है और ये इसके अंदर लग जाएगी। और अब इसकी कैप को खोलना है और खोलने के बाद इसके अंदर मेडिसिन डालनी है और ध्यान रहे इसमें मेडिसिन डॉक्टर अगर रिकमेंड करे तो ही डालनी है, वरना इसको यूज नहीं करना। तो इसमें इस तरीके से ये मेडिसिन पोर हो जाती है और ये मेडिसिन पोर करने के बाद इसमें इस तरीके से कैप लगा लेनी है। और ये कैप लगने के बाद अब इसके ऊपर या तो ये माउथ पीस लगेगा या फिर इसके ऊपर मास्क लगेगा। तो अभी के लिए मैं इस माउथ पीस को लगाता हूँ और ये माउथ पीस लगाने के बाद अब इसको मैं अपने इसमें लगा के एक्सटेंशन में और इसको ऑन करता हूँ। ऑन करने के बाद इसके पीछे जो बटन है इसको प्रेस करके ऑन करना है और ये ऑन करते ही ये चलना स्टार्ट हो गया है और ये जो इसके अंदर मेडिसिन है ये एयर के साथ निकल रही है और काफ़ी अच्छी इसकी एयर डिलीवरी है, काफ़ी अच्छा फ्लो है इसका। और इस nebulizer की साउंड भी काफ़ी ज़्यादा कम है अगर इसको बाकी nebulizer से कंपेयर करा जाए तो। और इस nebulizer का जो एयर फ्लो है ये अच्छा इसलिए है क्योंकि इसके अंदर पिस्टन कंप्रेसर लगा हुआ है जो कि इसके फ्लो को एनहांस करता है और इसकी लाइफ भी इंक्रीज करता है। ये nebulizer अप्रॉक्सीमेटली 2.5 बार्स का प्रेशर जनरेट करता है और अप्रॉक्सीमेटली 8 एलपीएम का एयर फ्लो जनरेट करता है। और इसकी जो साउंड है वो लेस देन 60 डीबी है जो कि काफ़ी ज़्यादा कम है और इसको एक साथ एक घंटे यानी 60 मिनट्स तक यूज किया जा सकता है। और इसका जो वेट है वो तकरीबन 1.35 केजीज का है। तो अभी आपने देखा कि medtech का ये nebulizer कितने अच्छे तरीके से काम कर रहा था और कितनी अच्छी इसकी एयर डिलीवरी है और कितनी अच्छी ये इवेपोरेट करके मेडिसिन को बाहर निकाल रहा था। इसकी परफॉर्मेंस तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी थी ही, साथ साथ इसकी जो साउंड थी वो भी काफी ज्यादा कम थी। ये एक लाइट वेट पोर्टेबल nebulizer है जिसका डिजाइन हैंडल के साथ आता है। इसके साथ बीपीए फ्री दो पार्ट वाली मेडिकल बॉटल मिलती है। इसके अंदर एक्सटेंसिव वेंटिलेशन है। इसको बच्चे से लेके बूढ़े तक सभी लोग यूज कर सकते हैं। इसके अंदर पावरफुल और लॉन्ग लास्टिंग पिस्टन कंप्रेसर है और इसके साथ पूरे एक साल की वारंटी मिलती है। तो इतने सारे फीचर्स होने के बाद भी ये medtech का nebulizer काफी सस्ते प्राइस पे आपको मिल जाता है। और अगर आप इसको परचेज करने की सोच रहे हैं तो इसका जो बेस्ट Buy Link है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जहां पे क्लिक करके आप इसको बहुत ही सस्ते प्राइस पे परचेज कर पाएंगे। तो ये थी medtech के इस nebulizer की एक वीडियो और मैं ऐसी ही टेक्नोलॉजी और गैजेट से रिलेटेड वीडियो रेगुलर बनाता रहता हूं। अगर आप भी चाहते हैं ऐसी वीडियो रेगुलर देखना तो यूट्यूब के ऊपर Glitters Infotech चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करके ऑल दबाएं ताकि मेरी बनाई वीडियोस की सभी नोटिफिकेशंस मिले आपको सबसे पहले और आप मेरी कोई भी वीडियो मिस ना करें। फिर मिलूंगा आपको एक नई वीडियो में नई इंफॉर्मेशन या नई गैजेट के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।